हैं छत पे तो आपको दिखा ही देते हैं रेलवे स्टेशन कि हम लोग कितने करीब हैं रेलवे स्टेशन के। ये जो आप देख रहे हैं ये रेलवे स्टेशन का है, पटना रेलवे स्टेशन। जी हाँ, पटना रेलवे स्टेशन के एकदम जस्ट सामने ये होटल है, बिल्कुल ही आपको दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। 10 ट्रेन हम लोग आ चुके हैं 300 वाले रूम में। ये देखिए 300 वाले रूम में क्या फैसिलिटी है कि आपको एक ही आदमी रुक सकते हैं।
मज़ा आया।
तो hello friend, welcome back to our channel. भाई फिर से आपको स्वागत है खैर मकदम है हर बार की तरह। आज आपका भाई फिर से आया है पटना जंक्शन के पास बहुत ही सस्ता होटल का ब्लॉग लेकर। ये ब्लॉग बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा क्योंकि अब तक मैंने जो भी पटना जंक्शन के पास का जो होटल बनाया था वो स्टेशन से काफ़ी दूर था, मगर ये जो आप मेरे जस्ट पीछे देख रहे हैं ये सीढ़ी, ये प्लेटफॉर्म नंबर 1 की तरफ 1 से 10 की तरफ जाता है। और जस्ट वो जो आप देख रहे हैं पीछे हमारे वो मेन गेट है। और ये हमारे राइट साइड में देख सकते हैं आप एंट्री 4 का ये लगा हुआ है, मतलब कि रास्ता, ये भी शॉर्टकट रास्ता है प्लेटफॉर्म पे पटना जंक्शन जाने का। और मैं बता दूं कि इस बार का जो होटल है वो स्टेशन से बिल्कुल ही लगभग 1 मिनट की दूरी पे है। जी हाँ, लगभग 10 से 15 मीटर की दूरी पर है, 50 मीटर की भी दूरी पे नहीं है, सिर्फ 10 से 15 से 20 मीटर की दूरी पर है। तो चलिए मैं आपको इसकी पूरी जानकारी आपको देता हूँ मैं अपने इस होटल का। और ये अब तक का मेरे पटना का सबसे बेहतरीन होटल होगा और सबसे नज़दीक का होटल होगा। तो चलिए मैं आपको अंदर ले चलता हूँ, आपको पूरी जानकारी देता हूँ होटल के बारे में। बस आपको यहाँ से आपको सीधा से आना है और इस गली में आपको आ जाना है। और ये जो होटल का नाम है ये होटल पैराडाइज़ नाम है। आप देख सकते हैं ठहरने का उत्तम प्रबंध। यहाँ से आपको सीढ़ी मिलेगी, आपको जैसे ही सीढ़ी पे चढ़िएगा आपको बस फर्स्ट फ्लोर पे ही आपको रिसेप्शन काउंटर मिल जाएगा। ये इनका जो होटल पैराडाइज़ है इनका ये रिसेप्शन काउंटर हो गया। फर्स्ट ही फ्लोर पे जैसे ही आएंगे तो आपको यहाँ रिसेप्शन काउंटर मिल जाएगा और सर रहेंगे, अपना बात कर लीजिएगा, रूम की जानकारी ले लीजिएगा। और भैया हमारे हैं, भैया चलिए नाम जानते हैं। भैया आप अपना नाम बताइएगा थोड़ा।
मेरा अजय यादव नाम हुआ।
अजय यादव भैया हैं। भैया ये बताइए कि कोई भी लोग आते हैं तो मिनिमम प्राइस उनको होटल का क्या लगेगा?
500 है।
500 डबल बेड का।
हाँ, डबल बेड।
और 300 के बारे में बता रहे थे आप, एक आदमी रहेगा या उसमें दो आदमी रहेगा 300 में?
फिर सिंगल है सर। एक आदमी रहेंगे।
और रूम उसको सेपरेट रूम मिल जाएगा।
Separate latrine bathroom attach room मिलेगा।
तो भैया कहना है कि 300 में सेपरेट रूम मिल जाएगा, मगर सिंगल आदमी ही रहेंगे और अटैच बाथरूम के साथ। तो चलिए हम लोग भैया को कहते हैं, भैया थोड़ा सा हमें दिखला दीजिए।
अच्छा रूम 204।
तो चलिए भैया के साथ हम लोग सब मिलते हैं। और 300, 500, 600, 1000 जो भी है सारी फैसिलिटी के साथ मैं आपको टोटली रूम दिखाता हूँ। और सबसे बड़ी बात मैं आपको ये बता दूं कि जस्ट स्टेशन के 10 से 15 मीटर की दूरी पर है, तो ज़्यादा आपको चलना भी नहीं पड़ेगा। चलिए हम लोग चलते हैं और आपको पूरी जानकारी देते हैं एक होटल के रूम की। तो फ्रेंड हम लोग आ चुके हैं फर्स्ट फ्लोर पे और देखते हैं कि हमें कैसा रूम मिलता है।
रूम नंबर 204 है।
जी ये रूम नंबर 204 है और देखते हैं इसमें क्या फैसिलिटीज़ है। तो जैसे ही हम लोग अंदर इन करते हैं तो सबसे पहली नज़र हमारी टेलीविज़न पे जाती है। और ये डबल बेड का हमें ये रूम देखने को मिला है। कंबल है, बिल्कुल ही साफ बेड है, तोशक है, काफ़ी अच्छा खासा मोटा तोशक है।
डबल तकिया भी मिल रहा है, लाइट है, फ़ैन है, आईना है, टाइल्स पैरिस भी है, सब कुछ है। इस रूम का चार्ज क्या पड़ेगा भैया?
600 रुपये सर।
तो इस रूम का चार्ज अगर आप लेते हैं, 2 मेंबर तो रहेंगे इसमें, 2 मेंबर यहाँ आराम से रह सकते हैं।
जी, 2 नंबर।
और इसका चार्ज हमने पता किया है तो 600 रुपया। चलिए इसके बाद हम और कुछ देखते हैं।
बाथरूम यहाँ अटैच
जी चलिए आप बाथरूम भी देख लीजिए, अटैच बाथरूम मिलेगा। ये देखिए ये अटैच बाथरूम है। तो चलिए ये 600 का हुआ, आपको और भी दिखलाते हैं, 500, 300, सारा चीज़ आपको हम दिखलाते हैं। चलिए फ्रेंड अभी हम आपको दिखाते हैं एसी वाला 303 रूम है ये। और ये देखिए एसी रूम क्या है, एसी रूम आपको देख रहे हैं कुछ इस तरीके का दिख रहा है। यहाँ एसी लगा हुआ है, फ़ैन है, लाइट है, बस वही तोशक है, डबल तकिया है, कंबल है, आपको एक टेबल मिल जाता है, आईना है। और ये जो आप देख रहे हैं वेस्टर्न बाथरूम आपको मिल जाएगा, टेलीविज़न वगैरह सब है। इसका प्राइस क्या पड़ेगा भैया?
1000 रुपये।
तो इसका प्राइस जो भैया ने बताया हमें 1000 रुपया। चलिए आपको हम देखिए हम लोग आ गए हैं छत पे, तो आपको दिखा ही देते हैं रेलवे स्टेशन कि हम लोग कितने करीब हैं रेलवे स्टेशन के। ये जो आप देख रहे हैं ये रेलवे स्टेशन का है, पटना रेलवे स्टेशन। जी हाँ, पटना रेलवे स्टेशन के एकदम जस्ट सामने ये होटल है, बिल्कुल ही आपको दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, 10 से 15 मीटर की दूरी पर है यह। और काफ़ी अच्छी होटल है मुझे दिख रही है। चलिए अब आपको हम ले चलते हैं। आप कौन सा दिखा रहे हैं भैया आप हमें?
ये सब सिंगल है, फुल है, लगा हुआ है।
इसका क्या प्राइस था?
300 रुपये सर।
तो ये 301 था और अभी इसमें लगा हुआ है लॉक, तो इसमें तो लॉक है, ताला लगा हुआ है।
कस्टमर लोग लगा के गए।
अच्छा, कस्टमर लगा कर गए हैं। तो फ्रेंड हम लोग आ चुके हैं 300 वाले रूम में। ये देखिए 300 वाले रूम में क्या फैसिलिटी है कि आपको एक ही आदमी रुक सकते हैं और एक बेड है, एक तकिया है और एक बड़ा सा कंबल है आपको मिल जाएगा, आईना भी मिल जाएगा और अटैच बाथरूम भी मिल जाएगा। नॉर्मल बाथरूम है और फैन लाइट तो हर जगह होता ही है, आपको वो भी मिल जाएगा। तो सेपरेट रूम 300 रुपया में बहुत ही बढ़िया मुझे लगा। और फ्रेंड 300 के बगल में ही ये सब 500 वाला रूम है और ये सब अभी पूरा फुल है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा। बस कहने का मतलब आप 300-500 रुपये में जैसा भी रूम चाहेंगे आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और सबसे बड़ी बात कि आपके पास अगर भारी सामान है तो कहीं उसको ढो कर ले जाने की ज़रूरत नहीं है। स्टेशन से बाहर निकलिए, 2 मिनट में आप इस होटल में आ जाइए। सिंगल है तो 300, उससे डबल है तो 500, 600 और 1000, तीनों प्राइस का यहाँ अवेलेबल है। तो I hope कि आप जब आएंगे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर कभी वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। कुछ भी पूछना हो कमेंट में आप हमें पूछ लीजिएगा और मैं कोशिश करूँगा कि ऑनर साहब का नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ। ठीक, तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई जगह के साथ, अच्छे ब्लॉग के साथ। अपना ख्याल रखिए, टिल then बाय।
कैमरा वैमरा भी लगा हुआ है।